तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे स्मार्ट Launcher एस के बारे में। दोस्तों काफ़ी अमेजिंग Launcher है, इससे आपके जो फ़ोन की लुक एंड फील है वो काफ़ी हद तक एकदम अमेजिंग हो जाएगी। इसमें दोस्तों हमें काफ़ी सारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काम देखने को मिलता है। आप अगर देखें जो ऐप ड्रॉर है उसमें दोस्तों जो ऐप्स है वो क्लासीफाइड आते हैं। इसका मतलब हर एक कैटेगरी के अलग अलग सेक्शंस बने हुए हैं। इसका मतलब अगर आपको गेम्स जाना है तो गेम्स का एक पूरा सेक्शन होगा, अगर आपको कुछ सोशल मीडिया ऐप में जाना है तो उसका एक अलग से सेक्शन बना हुआ है। तो दोस्तों जो ब्राउज़ करना या फिर आप कह लीजिए सर्च करना वो काफ़ी आसान हो जाता है इस ऐप ड्रॉर के थ्रू। दोस्तों ऐप ड्रॉर काफ़ी अमेजिंगली वर्क करता है। आप कोई भी ऐप इंस्टॉल करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली उसको कैटेगराइज करके उसके प्रॉपर सेक्शन में डाल देगा। दोस्तों ओवरऑल जो लुक एंड थीम है दोस्तों काफ़ी अमेजिंग है इस Launcher का। आप अगर मेरी होम स्क्रीन को देखें तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी अमेजिंग लुक आता है, एकदम डिफरेंट और यूनिक है। दोस्तों सबसे बढ़िया बात है कि इसमें जैसे मान लो अगर एक ही ऐप का दो तीन इंस्टेंस है, इसका मतलब अगर मान लो आपके ब्राउज़र है उसी में दो तीन कैटेगरी है, तो सबसे बढ़िया बात यह है दोस्तों कि आप उसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं म्यूज़िक की मेरी दो कैटेगरी है, मेरे पास दो ऐप है, एक है स्पॉटिफाई और दूसरा है प्ले म्यूज़िक। तो उसको वहाँ पे कैटेगराइज करा और एक ऐप को डिफ़ॉल्ट में सेट कर दिया। अभी मैं सिंगल टैप करूँगा तो स्पॉटिफाई लॉन्च होने लगता है। तो आप जब भी सिंगल टैप करेंगे तो स्पॉटिफाई लॉन्च होगा। ये तो दोस्तों काफ़ी कॉमन है, लेकिन अगर आप सेटिंग्स में जाते हो और वहाँ पे डबल टैप ऑप्शन में आप प्ले म्यूज़िक को सिलेक्ट कर देते हैं या फिर कोई भी म्यूज़िक ऐप को सिलेक्ट कर देते हैं, तब आप देखिए आप अगर सिंगल टैप करेंगे तो आप स्पॉटिफाई में जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप उसी ऐप में डबल टैप कर देंगे तो दोस्तों आप पहुंच जाएंगे प्ले म्यूज़िक में। आप अपनी स्क्रीन में देख पा रहे होंगे मैंने सेम ऐप में ही डबल टैप किया। तो दोस्तों काफ़ी अमेजिंग है ये, मतलब शॉर्टकट्स आप इसको कह लीजिए। आप सिंगल टैप कर रहे हैं तो आप एक ऐप में जा रहे हैं, आप डबल टैप कर रहे हैं तो आप कोई दूसरे ऐप में चले जा रहे हैं। उसी हिसाब से आप दोस्तों कैमरा को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप गूगल कैम को यूटिलाइज़ करना चाहते हैं तो आप सिंगल टैप में अपना प्राइमरी कैमरा रख लीजिए और डबल टैप में अपना जी कैम को रख लीजिए। तो आपको बस कुछ नहीं करना, सिंगल टैप में आप करेंगे तो आप अपने प्राइमरी कैमरा में पहुंचेंगे स्टॉक कैमरा में, और डबल टैप करेंगे तो आप जी कैम में पहुंच जाएंगे। तो ऐसे ही दोस्तों आप हर ऐप को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये जो विजिट है ये दोस्तों Launcher का पार्ट नहीं है, ये बेसिकली के डब्ल्यू जी टी विजिट है। आपको अगर इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो आपको अलग से मिल जाएगी। दोस्तों अगर आप टैप करके रखते हैं तो आपको सेटिंग्स का पैनल देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारी सेटिंग्स अवेलेबल है। आप दोस्तों वॉलपेपर्स इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। इस Launcher के अंदर दो तीन ऐप्स के वॉलपेपर इनबिल्ट है। अगर आप देखें तो वॉलपेपर्स में दोस्तों मतलब अनलिमिटेड सिलेक्शंस आपके पास अवेलेबल है। और दोस्तों ये यूटिलाइज करता है अनस्प्लैश और साथ ही साथ और एक वॉलपेपर का जो नाम है वॉल ई आई थिंक, ये दो ऐप को यूटिलाइज करके दोस्तों ये वॉलपेपर की कैटेगरीज आपको प्रोवाइड करता है Launcher के अंदर ही। तो आपको सेपरेटली कोई वॉलपेपर डाउनलोड करने की या फिर वॉलपेपर का ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। इसी Launcher के अंदर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे।
आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग वॉलपेपर लग रहा है ये। और दोस्तों वॉलपेपर चेंज करते ही आपकी पूरे फ़ोन की लुक एंड फील चेंज हो जाएगी। आप देख सकते हैं अब जो हमारा ऐप ड्रॉर है काफ़ी अलग लग रहा है। बात करें दोस्तों और भी सेटिंग्स है तो यहाँ पर थीम्स भी अवेलेबल है। अभी आप देख सकते हैं मैंने हनी कॉम का थीम अप्लाई करके रखा हुआ है। तो दोस्तों इस ऐप या फिर इस Launcher के अंदर ही हमें अलग अलग टाइप के थीम्स देखने को मिलती है। और दोस्तों सिर्फ ये तीन थीम अवेलेबल नहीं, और भी काफ़ी सारी थीम्स है। अगर मैं यहाँ पे डाउनलोड थीम्स में जाऊँ, यहाँ पे दोस्तों अनलिमिटेड थीम्स अवेलेबल है, काफ़ी सारे कस्टमाइजेशंस है। आपको फ्री ऑप्शन भी मिल जाएंगे, आपको पेड ऑप्शन भी मिल जाएंगे। दोस्तों काफ़ी अमेजिंग Launcher है, आप देख सकते हैं। Launcher के अंदर ही हमें एक थीम्स ऐप का इनबिल्ट देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ वॉलपेपर भी इनबिल्ट देखने को मिलता है। तो आप इजीली वॉलपेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कोई थीम पसंद है तो आप वो डाउनलोड कर सकते हैं इस Launcher के द्वारा। और दोस्तों ये Launcher में काफ़ी सारे इस टाइप के जो कस्टमाइजेशंस हैं जो इस Launcher को काफ़ी यूनिक एंड अमेजिंग बना देती है। दोस्तों बात करूँ और भी सेटिंग्स की, तो दोस्तों यहाँ पर आप आइकन्स को भी इजीली चेंज कर सकते हो, इसका भी ऑप्शन हमें इसमें देखने को मिला है। दोस्तों साथ ही साथ वॉलपेपर का तो मैंने आपको बता ही दिया है, लेकिन दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता था, ये जो वॉलपेपर्स है इसमें दोस्तों आप अलग से एक सेटिंग्स है जिसमें आप स्क्रॉलिंग वॉलपेपर्स को भी सेट कर सकते हैं। इसका मतलब आप होम स्क्रीन में स्क्रॉल करेंगे तो आप वॉलपेपर भी उसी हिसाब से स्क्रॉल होगा। दोस्तों बात करें कुछ एडिशनल सेटिंग्स की, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो आइकन की अपीयरेंस होती है या फिर कोई भी जो आइकन के लेआउट, फोल्डर का बैकग्राउंड, अडेप्टिव आइकन्स, मतलब आइकन से रिलेटेड काफ़ी सारी सेटिंग्स अवेलेबल है। तो आप यहाँ से इसको इजीली कस्टमाइज़ कर पाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों जो Launcher है वो डार्क मोड को भी सपोर्ट करता है। इसका मतलब अगर आपका जो फ़ोन है वो डार्क मोड को सपोर्ट करता है या फिर उसकी स्क्रीन एमोलेड है तो ये Launcher उसका अच्छे से फ़ायदा उठा पाएगा। दोस्तों बात करें कुछ एडिशनल सेटिंग्स की, तो यहाँ पर हमने वॉलपेपर और थीम्स को कवर कर लिया था। अब बात करते हैं ग्लोबल अपीयरेंस की। दोस्तों ग्लोबल अपीयरेंस में हमें मेजरली डार्क मोड से रिलेटेड सेटिंग्स देखने को मिलती है, साथ ही साथ कुछ एडवांस सेटिंग्स हैं। और तो और दोस्तों इसमें जो फॉन्ट्स होते हैं वो भी हम इजीली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं फॉन्ट सेक्शन में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं काफ़ी सारे फॉन्ट्स अवेलेबल है हमारे पास। और दोस्तों ये Launcher में इनबिल्ट है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको एडिशनल कोई ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों बात करूँ यहाँ पे ऐप एनिमेशन की, तो आप इसको भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसका मतलब अभी आप देख सकते हैं मैंने ऐप कस्टमाइजेशन को जो है फेड में रखा हुआ है, तो अगर मैं ऐप को खोलता हूँ तो वो थोड़ा फेड वाला इफेक्ट देता है। वैसे ही दोस्तों अगर आप इसको जो गूगल पिक्सल वाले एनिमेशंस होते हैं ऐप एनिमेशन, उसमें सेट कर दें, या फिर जितने भी ऑप्शंस अवेलेबल है अलग अलग उसमें सेट कर दें, तो इसी हिसाब से वो चेंज हो जाता है। तो काफ़ी बढ़िया कस्टमाइजेबल ऑप्शन हमें दिया गया है। अब आप देख सकते हैं ये गूगल पिक्सल वाला अपीयरेंस आ चुका है। तो अब मैं ऐप खोलता हूँ तो जो पॉपअप होता है वो ऐसा लगता है कि एनिमेशन गूगल पिक्सल का ही है। तो दोस्तों इसी टाइप के काफ़ी सारे ऑप्शन इसमें अवेलेबल है, तो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। बात करें दोस्तों स्क्रीन की, तो यहाँ पे कुछ कुछ वॉलपेपर से रिलेटेड सेटिंग्स है, स्टेटस बार से रिलेटेड सेटिंग्स है, जो कि इतने ज़्यादा काम की नहीं है हमारे। लॉक स्क्रीन का भी दोस्तों कस्टमाइजेशन इसमें हमें देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों इसके लिए आपको एक सेपरेट ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। बट अच्छी बात यह है कि आपको जो लॉक स्क्रीन का जो भी अपीयरेंस चाहिए वो आप इसी Launcher से चूज़ कर सकते हैं। प्री डिफाइंड होगा इस Launcher में, आपको बस वाला ऐप डाउनलोड करना है। बैकअप का ऑप्शन भी दिया गया है दोस्तों, तो आप अगर बैकअप भी कर सकते हैं। आप दोस्तों अपनी जो होम स्क्रीन का सेटअप है उसको ईजिली शेयर कर सकते हैं दोस्तों। इन बिल्ट Launcher में ऑप्शन हमें देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं जो मेरा होम स्क्रीन का सेटअप था उसको मैं यहाँ से शेयर कर पा रहा था, तो काफ़ी अमेजिंग ऑप्शन है दोस्तों। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको खुद जैसे मान लो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको प्री मतलब कस्टमाइज्ड होम स्क्रीन चाहिए, तो आप इनके इंस्टाग्राम पेज में जाइए, जिसका लिंक आपको Launcher के अंदर ही मिल जाएगा। वहाँ पे दोस्तों इन्होंने कस्टमाइजिंग के सारे अलग-अलग फीचर्स एंड ऑप्शंस बता रखे हैं। तो मान लो आपको कोई भी इसमें से फ़ोटो पसंद आती है तो उसके बगल में लिखा हुआ है कि इन्होंने क्या यूज़ करके उस Launcher को कस्टमाइज़ किया है, मतलब उस Launcher का अपीयरेंस को कस्टमाइज़ किया है। तो काफ़ी अमेजिंग अमेजिंग चीज़ें हैं दोस्तों इस Launcher में। तो मैं चाहूँगा आप ज़रूर से इस Launcher को ट्राई कीजिए दोस्तों, आपको एक अमेजिंग लुक मिलेगा, एक यूनिक लुक मिलेगा। आपको ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको बस Launcher डाउनलोड करना है, या फिर आप इंस्टाग्राम में जा सकते हो और इनका जो Launcher का अलग-अलग अपीयरेंस का लुक है या फिर जो भी डिटेल्स है वहाँ से आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पे प्रीमियम वर्जन भी अवेलेबल है, लेकिन दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा आप फ्री वाला यूज़ कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों ऐसा कुछ अलग खास है नहीं प्रीमियम में। मतलब आपको सारे जो बेसिक फीचर्स होते हैं वो तो आपको मिल ही जाएंगे। तो काफ़ी बढ़िया ऐप लगा दोस्तों, इसलिए मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। तो बस दोस्तों यहाँ पे होती है मेरी वीडियो ख़त्म। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर लेना, ताकि जो मेरी आने वाली वीडियोस है उसको आप मिस ना करें।